देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में इंदर अपराधियों की शामत आई हुई है CM योगी ने साफ कह दिया है कि जो भी दूसरों को नुकसान पहुचाने की कोशिश करेगा उसे किसी भी कीमत पर बख्षा नहीं जाएगा यही वज़े कि प्रदेश में कारणों हाथ में लेने वाले लोग अब खौफ में नजर आ रहे हैं क्योंकि अब उत्तर प्रदेश में आशान्ती और कारणों विबस्ता विगारने वालों का यूपी पुलिस ऐसा इलाज कर रही है कि अपरादी नापाक हरकतों को अंजाम देने से पहले अब सौबार जरूर सूचते हैं इसके बावजूद भी जो लोग बाज नहीं आ रहे हैं उन्हें भी अच्छे से सबक सिखाया जा रहा है तरसल कुछ दरों पहले मेरट से एक वीडियो सामने आय था जिसमें नौशाद नाम का युवग किसी शादी समारों में थूक लगाकर रोटी बना रहा है जिसके बाद उस पुलिस ने गरफतार करके जेल भेश दिया इसके लावों उसने ये खुलासा किया था कि वो पिछले 10 से 15 सालों से अलग अलग शादी समारों में इस तरह की अरकत कर रहा था इसलिए अब उसकी इस घटिया अरकत को तगडी सजा दिलाने के लिए पुलिस प्रशासन ने पूरी तारी कर ली है अब कबर है कि नोशाद के उपर राष्टिय स्रक्षा अधीनियम यानिकी एनेसे के तहट मामला धर्ज कर कारवाई की जाएगी नोशाद और फसुहेल फिलहाल नयाएक रासत में है और पुलिस ने उस पर एनेसे लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है हिंदू जागन मंच के महानगर अध्यक्षे सचिन स्रोई ने मांग की थी कि नोशाद पर रासुका की कारवाई की जाए उनकी शिकायत पर ये कारवाई हुई वही हाली में बीजेव विदायक सोमेंद्र तौमन ने भी विदान सवामन नोशाद और फसोहेल पर रासुका लगाने का मुद्दा उठाया जिसके बाद ये मामला राज बर्मत चर्चा का विशे बना मेडिकल थाने के इंस्पेक्टर प्रमोत कुमार ने जानकारी दिये का नोशाद पर रासुका लगाने की प्रक्रिया अपना ही जा रही है और इसके लिए अभी योजन अधिकारियों से भी राय ली जा रही है कई मामले पहले से दर्ज हैं जिस मेहने से जोड़ा जाएगा नोशाद और सोयल ने पुलिस को दिये गए बायान मा आरुपों को गलत बताते हुए दावा किया कि गंदगी ना गिरे इसलिए तंदूर में रोटी डालते वक्त उसे बार बार चुकना पड़ रहा था दरसल हिंदू जागन मंच के सचिंस रोई ने अपनी लिकित तहरीर में बताया था कि नोशाद और फसोहिल शादी समारू में तंदूर की रोटिया बनाते समय थूकर तंदूर में सिक रहा था उन्होंने अपनी शिकायत में कॉरोना वाइरस संक्रोन मामारी का भी जिक्र किया था हिरासत में लेकर अब जब पुलिस ने उससे पूस्ताच की तो उसने कबूल किया था कि इस वीडियो में देख रहा शक्स वही है और उसने ही इस तरह की हरकत की है इसलिए अब उसे पुलिस ऐसी सजा दिलाने जा रही है जो आगे से कोई भी ऐसी घट्या अरकत को अंजाम देने की कोशिश भी ना कर सके देश और दुनिया की तमाम ख़बरों को पाने के लिए देखते हैं वीके निउस नमस्कार